हेलो दोस्तों, मैं हूं Pavan Sengar और आप सभी का दिल से स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल इंग्लिश लवर्स में। I hope कि आप बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की स्टडी, आप लोगों की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, लास्ट वीडियो जो मैंने आप लोगों के लिए अपलोड की थी वो थी बेस्ड लुक पर, और जिसके मैंने दो पार्ट बनाए थे, ओके, PhrasalVerbs के, तो जिसमें look into, look at, look in on, look down, इस तरह की जो PhrasalVerbs थी, जिन लोगों ने नहीं देखी हैं प्लीज़ उसको एक बार दोबारा देख लीजिए। तो PhrasalVerb की सीरीज़ को दोस्तों आगे बढ़ाते हुए आज हम डिस्कस करने वाले हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक और PhrasalVerb जो है कीप। ओके, कीप से भी काफ़ी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन जाते हैं, तो कीप को भी आपको सबसे पहले बहुत अच्छे से इसको तैयार कर लेना है। तो दोस्तों PhrasalVerb की सीरीज़ में हम पहले उन वर्ड्स को पिक कर रहे हैं जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम्स के लिए। जैसे PhrasalVerb से दोस्तों आप लोगों के क्वेश्चन जो बन जाते हैं वो फिल इन the blanks में बनेंगे, या फिर बनेंगे क्लोज टेस्ट में, या बनेंगे वो कॉमन एरर में, वो क्वेश्चन बन जाते हैं आपके। आप एसएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप बैंकिंग एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप टीचिंग से रिलेटेड किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप CPO, CDS, NDA, air force किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, दोस्तों PhrasalVerb का क्वेश्चन आपके लिए डैम श्योर है कि बनेगा ही बनेगा। ऑलराइट दोस्तों, चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं आज PhrasalVerb को, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं कीप को। राइट, तो देखिए पहला वर्ड है Keep Down. दोस्तों Keep Down के चार मीनिंग हो सकते हैं, यानी कि फोर इसके मीनिंग आप निकाल सकते हो। सबसे पहला मीनिंग है रिप्रेस करना किसी को, यानी कि दबाना, किसी कोई काम करने से रोकना या किसी चीज़ को कुचलना एक तरह से। दूसरा दोस्तों इसका मीनिंग होता है टू कंट्रोल, ओके, यानी किसी चीज़ पे पाबंदी लगा देना, यानी पाबंदी लगाना, जैसे किसी साउंड को रोकना, ओके, किसी बढ़ते हुए नंबर्स को रोकना, या लोगों को रोकना, या खुद को भी रोकना, सेल्फ को, तो उसे हम बोलते हैं Keep Down. तीसरा इसका मीनिंग हो जाता है नॉट टू वॉमिट, यानी कि कंज्यूम कर लेना किसी भी चीज़ को, ओवर ईटिंग। सपोज किसी की कैपेसिटी है दो समोसे की, राइट, और वो खा ले पांच समोसे, वॉमिट होगी, लेकिन फिर भी अगर वो कंज्यूम कर जा रहा है तो इसे बोलते हैं हम Keep Down. और सर चौथा आपका वर्ड है दोस्तों वो है स्टे कंसील्ड, यानी कि अपने आप को या किसी चीज़ को छिपाए रखना, किसी के सामने डिस्क्लोज न करना। तो इन चारों मीनिंग को आप रिलेट करेंगे Keep Down से, राइट। आप देखते हैं इसको एग्जाम्पल्स के थ्रू। दोस्तों देखिए पहला एग्जाम्पल है China kept down her dissidents very cleverly on COVID nineteen, right, यानी कि चाइना ने अपने जो डिसिडेंट्स थे, वहाँ के जो लोग थे, उनको दबा दिया कोविड नाइन्टीन के बारे में क्लियरली, ओके, यानी कि वो बहुत ज़्यादा चीज़ों को ओपन नहीं कर रहा है, ना ही किसी कोई स्टेटमेंट दे रहा है। नेक्स्ट आइए, My father teaches me to keep down the anger. मेरे फादर ने मुझे क्या सिखाते हैं मुझे कि मैं अपने गुस्से को कंट्रोल कर लूँ, या किसी चीज़ को कंट्रोल करना, उसे हम बोलते हैं Keep Down. तीसरा एग्जाम्पल देखिए, you should keep the noise down otherwise the neighbours will complain. Okay, आप लोगों को शोर कम करना चाहिए, यानी कंट्रोल करना चाहिए आवाज़ों पर, अदरवाइज क्या होगा, जो आपके पड़ोसी हैं वो कंप्लेन करेंगे। अगला example, it is essential to keep the people down to avoid overcrowding in the party, right. यानी कि ये ज़रूरी है कि लोगों को कंट्रोल किया जाए पार्टी में ओवर क्राउडिंग होने के लिए। ओके, यानी ओवर क्राउडिंग ना हो। नेक्स्ट आइए, after eating ten slices of pizza he kept down it. Okay, देखिए not to vomit वाला जो केस है वो कि टेन स्लाइसेस पिज़्ज़ा के टेन स्लाइसेस खाने के बाद भी उसने क्या किया, उन्हें कैप्ट डाउन कर लिया, यानी कंज्यूम कर लिया, वॉमिट नहीं किया। और लास्ट आइए, you would better keep down otherwise he will see you. Okay, it means आप अपने आप को छुपा लीजिए, अदरवाइज वो आपको देख लेगा। तो दोस्तों ये था Keep Down. ओके, आते हैं अपने दूसरे वर्ड पे। तो दोस्तों दूसरा वर्ड है अपना कीप ऑन। और कीप ऑन के दोस्तों तीन मीनिंग होते हैं। सबसे पहला मीनिंग है कंटिन्यू, यानी कि किसी चीज़ को लगातार करते रहना। दूसरा इसका मीनिंग हो सकता है remain in an existing position, यानी कि जो आपकी स्थिति बनी हुई है उसी स्थिति को बनाए रखना। तीसरा इसका मीनिंग हो सकता है दोस्तों टॉकिंग अबाउट अ सब्जेक्ट, यानी किसी सब्जेक्ट के बारे में बात करना जिस पे जनरली लोग गुस्सा हो रहे हैं, उसी सब्जेक्ट को बार बार लेके आना, उसे भी बोलते हैं हम कीप ऑन। अब एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। For goodness sake will you stop keeping on about her. Okay, for goodness sake, इस वर्ड को देखिएगा, ये एक फ्रेज है जिसका मीनिंग होता है भगवान के लिए। भगवान के लिए क्या आप ओके, उसके बारे में बात करना बंद करोगे, राइट। अगला एग्जाम्पल देखो, the new director wants to keep on the present employees. Okay, जो नया डायरेक्टर है वो ये चाहता है कि जो पुराने एम्प्लॉयज़ थे वो उसी एग्जिस्टेंस पोजीशन पे रहें, यानी कि वैसा ही वैसा रहा रहे सब कुछ, कोई भी चेंज फर्दर ना हो। आइए अगले एग्जाम्पल को देखते हैं। She kept on working throughout the night. It means वो पूरी रात काम करती रही। It means kept on word का यहाँ पे मीनिंग क्या बनेगा दोस्तों, वो बनेगा कंटिन्यू। ओके, चलिए आते हैं तीसरे वर्ड पे। दोस्तों तीसरा आज का वर्ड है वो है keep out. Keep out word का मीन्स होता है रोकना, टू स्टॉप, यानी refrain from entering a place और सिचुएशन।
Okay, किसी भी सिचुएशन में, ओके, इसका प्रोनाउंसिएशन सिचुएशन भी बनता है, ओके, आप कैसे भी बोल सकते हैं। Refrain from entering a place और सिचुएशन, किसी भी सिचुएशन में या किसी प्लेस पर जाने से अपने आप को रोकना, उसे बोलते हैं हम। और दोस्तों इसी को ना आप ऑफ भी लगा सकते हैं, it means इसको कीप Out Off भी बोला जा सकता है, राइट। चलिए तो क्वेश्चन देखते हैं। She kept me out of her house, उसने मुझे अपने घर में एंटर करने से रोका। अगला एग्जाम्पल देखिए, cover the food with anything to kept out flies. Okay, flies मतलब मक्खियाँ। ओके, फूड को कवर कर दीजिए जिससे कि इसको जो फ्लाइज हैं वो टच ना करें। नेक्स्ट आइए, she is keeping out of trouble. Okay, वो यानी कि जो ट्रबल है यहाँ पे वो एक सिचुएशन बन रही है, उससे अपने आप को क्या कर रही है, बचा रही है, यानी कि दूर रख रही है परेशानी में जाने से। ओके, चलिए दोस्तों आते हैं फोर्थ वर्ड पे। देखो फोर्थ वर्ड है कीप Across, और कीप Across वर्ड का मीन्स होता है टू बी अपडेटेड, या फिर बोल सकते हैं to be up to date with, किसी चीज़ से अपडेट रहना। अब एग्जाम्पल समझते हैं। I will keep across you of English language, right, मैं आपको English लैंग्वेज से अपडेट कराऊंगा। Okay, कीप Across. दूसरा एग्जाम्पल देखिए, now everyone is trying to keep across the cases of COVID nineteen, right. आज हर कोई कीप Across हो रहा है, यानी कि अपडेट हो रहा है कोविड नाइन्टीन के होने वाले केसेस से। डेली हम लोग न्यूज़ देखते रहते हैं कि आज क्या कंडीशन है, इंडिया की क्या कंडीशन है, वर्ल्ड लेवल पे क्या कंडीशन है, उन कंडीशंस को समझ रहे हैं, उनके डेटा को हम क्या कर रहे हैं, अपडेट कर रहे हैं अपने आप में। चलिए अगले वर्ड पे आते हैं। फिफ्थ वर्ड है दोस्तों कीप Around, और कीप Around वर्ड का मीन्स होता है keep something near one. Okay, around मतलब आसपास और कीप माने रखना, यानी अपने आसपास किसी चीज़ को रखना या उस आपके साथ में होना। तो एग्जाम्पल समझिए, it is worth keeping a dictionary around when you are reading an English newspaper. समझना दोस्तों, वर्थ का मीन्स होता है बहुत अच्छा होना। It is worth keeping a dictionary around when you are reading an English newspaper, यानी ये बहुत अच्छा होता है कि जब आप न्यूज़पेपर, English न्यूज़पेपर स्पेशली पढ़ रहे हों तो अपने साथ में एक डिक्शनरी रखें, राइट। दोस्तों अगला वर्ड है वो है कीप At, और कीप At वर्ड का मीनिंग होता है continue with something difficult. Okay, यानी कोई भी मुश्किल काम है उसके साथ में लगातार बने रहना, उसको करते रहना। एग्जाम्पल देख लेते हैं। If you keep at studying you will succeed soon. Okay, अगर आप पढ़ते रहेंगे तो जल्दी ही आप सक्सीड हो जाएंगे, राइट। यानी कीप एट यहाँ पे जो वर्ड है उसका मीन्स होता है किसी भी टिपिकल, जो आपको टफ काम लग रहा है, कोई भी टिपिकल वर्क है, राइट, उसको कंटिन्यू मोड पे रखना। तो दोस्तों देखो, स्टडी भी कोई भी इजी वर्क नहीं है। अगर मानोगे आप तो थोड़ा सा टफ काम तो होता है, क्योंकि दुनिया की हर चीज़ यानी कि हर एलिमेंट से डिस्टर्ब हो जाती है स्टडी, तो इसलिए आपको बहुत ही चीज़ों को मैनेज करके चलना पड़ता है, राइट। चलिए तो अगले वर्ड को देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है seventh number, that is keep away, या इसे बोल सकते हैं हम कीप Away From. इसका मीनिंग भी दोस्तों होता है अपने आप को रोकना या किसी चीज़ को रोकना, prevent from coming near. Okay, अब एग्जाम्पल समझिए। I am keeping away from her until she calms down, right. मैं अपने आप को उसके पास जाने से रोक रहा हूँ जब तक कि वो शांत नहीं हो जाती। मैं अपने आप को उसके पास जाने से रोक रहा हूँ जब तक कि वो शांत नहीं हो जाती, राइट। तो कीप Away From का मीन्स हुआ रोकना या प्रिवेंट करना। नेक्स्ट एग्जाम्पल है keep the children away from the garden, बच्चों को गार्डन से दूर रखिए। ओके, आइए नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों that is keep back, right. Keep का मतलब रखना और Back समझ रहे हैं, वापस होना एक तरह से। तो यहाँ पे दो मीनिंग हो सकते हैं। सबसे पहले मेंटेन और सेफ डिस्टेंस, यानी कि एक अच्छी दूरी बना लेना किसी भी चीज़ से, जो भी खतरे का काम आपको लग रहा है, जो भी डेंजर आपको दिखाई दे रहा है उससे पीछे हट जाना, या फिर हाइड कर लेना, ओके, यानी छिपा लेना, राइट। अब दोनों को एग्जाम्पल्स देखते हैं। Army warn people to keep back. Army ने लोगों को क्या किया, वार्न किया, चेतावनी दी कि आप पीछे हट जाइए, एक मेंटेन, एक डिस्टेंस मेंटेन कर लीजिए। दूसरा देखिए example, you should not keep back anything from your parents. Okay, आपको अपने पेरेंट्स से कुछ भी नहीं छुपाना चाहिए, यानी कि जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी आपके पॉज एंड कॉज या जो अप्स एंड डाउन्स आपके लिए चल रहे हैं, उन सबको आपको एक बार डिस्कस कर लेना चाहिए। चलिए तो दोस्तों देखते हैं नाइन्थ वर्ड। नाइन्थ वर्ड है Keep From, और सर Keep From वर्ड का भी मीनिंग होता है दूर रखना, यानी कि रिफ्रेन From. एग्जाम्पल देखिए, एक एग्जाम्पल है these problems kept him from sleeping properly. ये जो प्रॉब्लम्स हैं उसे अच्छी तरीके से सोने नहीं दे रही हैं, यानी कि सोने से उसे दूर रख रही हैं, वो सो नहीं पा रहा है, तो इसे बोलते हैं हम Keep From. ओके, नेक्स्ट आइए टेंथ वर्ड। टेंथ वर्ड है दोस्तों keep to Oneself, right. अब देखिए यहाँ जो Oneself है, अब इसके Oneself के प्लेस पर आप कोई भी रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लगा सकते हैं, जैसे माई सेल्फ हो गया, your self हो गया, दैम सेल्फ हो गया ना, जो भी अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, आप जो भी सब्जेक्ट लगा रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आप रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन ले लेंगे। Keep to Oneself word का मीनिंग होता है इंट्रोवर्ट, राइट। और इंट्रोवर्ट वर्ड का मीनिंग दोस्तों आप लोगों को पता होगा, एक ऐसा बंदा जो बहुत ही अलग थलग सा रहता है, यानी कि ज़्यादा लोगों से इंटरेक्ट नहीं करता, या हम इसे बोल सकते हैं avoid interaction with others. Okay, आजकल तो आपने देखा होगा कि सभी लोग इंट्रोवर्ट होते जा रहे हैं धीरे धीरे, क्योंकि ना कोई बाहर निकल रहा है, बस घर में ही अपना रह रहे हैं। लेकिन वो सिचुएशन इंट्रोवर्ट सिचुएशन नहीं बोली जाएगी। Introvert is a kind of a human being which who may be shy, और हम उसे ये भी बोल सकते हैं कि who is just think about himself, okay, engaged in himself. चलिए तो क्वेश्चन समझते हैं दोस्तों। I preferred to keep to myself after lockdown, right, यानी कि जब से लॉकडाउन हुआ है तब से मैं अपने आप को इंट्रोवर्ट कर रहा हूँ, यानी कि लोगों से इंटरेक्ट करना अवॉइड कर रहा हूँ। ऑलराइट, चलिए तो आइए इलेवेंथ नंबर, इलेवेंथ है दोस्तों Keep Up, राइट। अब Keep Up के दोस्तों देखो दो मीनिंग है। सबसे पहला मीनिंग है स्टे अहेड, आगे रहना, ओके, Up ऊपर, यानी कि ऊपर रहना, आगे रहना। दूसरा है remain well informed about something, okay, यानी किसी चीज़ के बारे में बहुत अच्छी जानकारी रखना, उसे भी बोलते हैं हम Keep Up, राइट। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं। She ran so fast, वो इतनी फास्ट दौड़ी, okay, that I could not keep up with her, okay, कि मैं उसे उससे आगे नहीं निकल सका। दूसरा ये I always try to keep up with current affairs, okay, मैं हमेशा कोशिश करता हूँ करंट अफेयर्स में वेल इन्फॉर्म रहने की, यानी उसके बारे में पूरी जानकारी रखने की। दोस्तों अगला वर्ड है number twelfth, keep off, right. Keep off word के दोस्तों दो मीनिंग हो सकते हैं। सबसे पहले not talk about, okay, यानी किसी के बारे में बात न करना, या दूसरा मीनिंग हो सकता है not touch something, यानी किसी चीज़ को न छूना। दोनों मीनिंग हो सकते हैं। चलिए तो अब देखते हैं examples. He keeps off on the subject of his marriage, right, यानी वो अपने मैरिज के सब्जेक्ट पर, यानी मैरिज की जब भी उसकी बात होती है उस पर वो कोई बात नहीं करता। आइए दूसरे एग्जाम्पल पे, keep the flies off the pizza, okay, यानी कि जो फ्लाइज हैं उनको पिज़्ज़ा से अलग रखिए, यानी मक्खियों को अलग रखिए, उनको छूने मत दीजिए, ओके, उन्हें उड़ा दीजिए।
नेक्स्ट देखिए, कीप Off द प्लांट्स, यानी कि पौधों को ना छुएं, उनसे दूर रहें। चलिए तो देखते हैं अगले वर्ड को। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों आप लोगों का Keep In, और Keep In का मीनिंग होता है not allow someone out, right. किसी को बाहर जाना अलाउड, अलाउड न करना, यानी किसी को बाहर जाने के लिए अलाउ नहीं करना, उसे बोलते हैं हम keep in. See the example, I am always kept in during job hours. Okay, जब भी मैं अपने काम पर होता हूँ मुझे बाहर जाने की अनुमति नहीं होती है, यानी कि मैं अपने काम में इंगेज रहता हूँ, बाहर नहीं जाता। तो ये हुए दोस्तों टोटल थर्टीन वर्ड्स जो रिलेट करेंगे कीप को। I hope दोस्तों आपको कीप से रिलेटेड अब कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी, और इस video को एटलीस्ट टू टाइम्स आपको देखना है जिससे आप वर्ड्स के सेंटेंसेस को समझ सकें कि सेंटेंस में इसका यूज़ आप लोग कैसे कर रहे हैं। ऑलराइट, वर्ड्स दोस्तों आपको तभी माइंड में रहेंगे जब आपके माइंड में सेंटेंसेस स्ट्रक्चर रहता है कि सेंटेंस में उसको आप कैसे यूज़ कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले video में कुछ न्यू PhrasalVerbs के साथ में, और कंफ्यूजिंग वर्ड्स की सीरीज़ हम लोगों की चली रही है। ओके, चलिए, thank you to all of you. Please share, like, comment and subscribe. Okay, अपना ख्याल रखो। जय हिंद।